राम राम भाई सबी भाईयों को भाई जैसा कि आपको पता है इंस्टा पे भी स्टोरी लगाई थी कल कि एक जो फिटनेस लवर हैं उनके लिए एक अनौसमेंट आने वाली है भाई तो अपनी अनौसमेंट वो थी मैं अपनी पहली सीरीज लेके आ रहाँ जिसमें मैं और मेरा भाई गोरो साथ होंगे हम दोनों साथ में व्रकाउट करेंगे अब बोलेंगे सब की सीरीज तो सब लेके आते हैं इसमें क्या खास होगा तो भाई ये बिल्कुल natural series होगी जो पूरे दिन की diet schedule होगा और workout होगा वो मैं आपको दिखाऊंगा और मैं आपको दिखाऊंगा जो लोग बोलते हैं कि 90 days में transformation कर दी ये कर दिया या हमने इस level की body बना ली तो हम देखेंगे natural हम कहां तक hit कर सकती हैं बेभी हम उनसे better hit करें या उनसे कम hit हो जो होगा आपके सामने होगा transparent रहेगा अभी मैं आपको दिखाऊंगा present condition क्या है 10-15 दिन से workout भी ऐसा ही चल रहा है जो इंस्टा पे follow करते हैं उनको पता होगा कि आउट ओस्टेट था मैं अभी कपड़े उतार के दिखाऊंगा कि present condition क्या है और exact 90 days के बाद जिस दिन हमारे day 90 complete हो जाएगा उस दिन में आपको कपड़े उतार के दिखाऊंगा कि body की conditions क्या है और हमने मतलब 90 days में कितना gain किया है कितना fat percentage अपना drop हुआ है हम पहले target करेंगे जो मैं लेके चल रहा हूँ पहले मैं gain करूँगा अपना present weight भी दिखाऊंगा आज और उसके बाद fat percentage भी हम drop करेंगे और कोशिस हमारी ये रहेगी कि हमारी strength drop ना हो जैसे हमेशा होता है कि कुछ लोग बहुत ज्याद अश्ट मतलब fat drop करते हैं तो strength भी drop होते हैं तो कोशिस रहेगी मतलब strength भी साथ-साथ maintain रहे तो जो भाई natural हैं और जो हमें sport करेंगे मैं चाहता हूँ कि भाई पहली series है आप सब दिल से sport करो और वो भी इस series को follow कर सकते हैं और जो natural body building को power lifting को sport करते हैं वो इस चीज को follow करें मैं उनको अच्छे से अच्छे result भाई देने की कोशिस करेंगे मैं और गोरो दोनों भाई बहुत experience से हैं आठ-दस साल से गोरो भी कर रहे है आठ-दस साल से मैं भी कर रहा हूँ ठीक है तो हम दोनों का जो भी experience होगा best वो आपके साथ share करेंगे भाई 90 दिन का transformation है लोग क्या करते है इस्ट्रोइड वगेर लेके और बाद में अपनी बोड़ी दिखा देते हैं कहां भी 90 दिन में natural transform किया है हम अपनी तरफ से better से better results देनी कोशिश करेंगे और दिखाएंगे आपको कहां भी natural में कितना cutting आ सकती है कितना size gain हो सकता है वो सब कुछ दिखाएंगे proper follow करो exercise अच्छी लगे तो तो भाई अपना प्यार ऐसे हमारे साथ बनाए रखो और अभी start करते हैं कल से proper start हो जाएगा लेकिन आज भी हम suit कर रहे हैं और कोशिस रहेगी कि regular आपके लिए एक वीडियो आएगी तो भाई बोडी की जो present condition है वो ये है और आपके सामने है जो वह विल्कुल transparent होगा डे वाई डे आपको improvement दिखेगा आप देख सकते हो तो भाई आज हम start करने जा रहे है chest workout आप भी complete sequence को follow कर सकते हो और आज से ही day one से क्योंगी कल कभी नहीं आता अपना workout start करो ये पहली वीडियो अप्लोड हो जाएगी पहली वीडियो के साथ सादबना workout start करो और आपको continue वीडियो मिलती जाएगी आपकी भी 90 डेज में अच्छी transformation होगी chest workout कर रहे है start sequence आप देख लोगे आपको भी same follow करना है सबसे पहले बाई आपको body को warm up करना है ताकि कोई injury ना हो सबसे पहले warm up से start करेंगे पहली exercise start कर रहे हैं वाई हम बैर इस प्रेस आपको भी इसी से start करना है इसके हम 4 से 5 सेट लगाएंगे रैब भी आप देख सकते हो आपको मतलब ego weight lifting नहीं करना है जितना आप इसली जा सकते हो उतना जाना है और ध्यान रखें कि भाई आपके पिछे आपको sport करने वाला खड़ा हो और heavy weight में जाते हो तो belt का आपको यूज करना है तक ही इंजिरी नहीं बाइस सेकेंड डेक्स साइज है इंक्लाइन नंबल चलो अपर चैस्ट के लिए करते हैं स्टार्ट चलो भी बोरूँ चलो बाज है चाप बाज है चाप बाज है तो बाई स्टार्ट कर रहे हैं हमारी थर्ड एक्सरसाइज डिकलाइंड बैंच प्रेस यह आपकी लोवर चेस्ट के लिए है ठीक है इसके लगाएंगे तीन से चार सैट आपको भी सेब पैटरन पुलो करना है चल बोरो कर स्टार्ट चल बेंड आपको आपको लाप crân मेंच मेंफरा सकतर्ण होन एकिसन के लगाएंड08 क्यों क्यांच पुलो प्रेस अरिया हैत डेरा, जाम अरिया रादा का दिसन बुरे स्टार्ण है कर dog निँ दमफिये साफ और छॉम्स के लुम्स alike बहुत बड़ी है रहा है स्याप्टास नदा बड़ी हा रहा है चल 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 फीज़े बार बार ने है तो भाई फोर्थ एक्सर साइज स्टार्ट कर रही है केबल करोज आजा भाई वो रो फटाफट बता केंद्रा वेट लगा है और पंदरा र्यात ने टाल लिए एक भी कम नहीं चलेगा चाल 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 पास तो नहीं निकल जाए पंदरा निकले निकले वाई आप में क्यों आजा याज आज आज आए नाट्रल ट्रांस्पूर्मेंसे दखाने गोर वार पान प्रस्ट। कि दूआरें तो रहा बाई हो एट जाएंगे हैं किद्रे मारे थे अच्छा लबे बाई ने जादो मार दी अब बता दो पलोट बढ़ा में हैं ना सिधा चालीस सिधा चालीस तो देखने की घरा आओंगे अन्जरी निए वलेची बाई हमेशा इस चीज गा द्यान रखो गो तरोश लो प्रोग्रेसन रखो पुना अच्छी डाय चालो भाई तगड़ जाओगे बता एक गोरो इसके गोरो ट्राई कर ओं पंद्रा ये ट्राई कर पंद्रे हाँ ना सोले माले शापास बहुत बड़ी हा गोरो शापास शापास गोरो ग्यारा बारा तेरा स्यावासन चोदा पंद्रा प्रेम वहां निगे लगए सोड़ा दे दिया है सतरा रेप का सोड़ा गुरूने लगा दी है देखते हैं आप ही गुरू चल अरामत अरामत है चल की बढ़िया एक दो तीन चाल पांच आट नो दस ज्यारे बारा तेरे चोदे पंद्रे दूले तरह चल वाई बढ़िया वाक्रें जबर्दस था भई अब बता कितना बढ़ाना है वेट हो गया बाई 70 केजी देखते हैं गुरू कितने रेप निकालता है लड़का रेड़ी हो रहा अपना चल गोरो ले दे भाई खैचका बास बहुत बढ़िया श्याबास बढ़िया श्याबास सपोर्ट करो भाई देख लो कीतने पावर लगती है शाबास बाई ब्हुत बड़ी बाई यह मज आया वह तेरा का चैलेंज दे दिया गोरों ने चलो देखते हैं तो भाई 13 का चैलेंज आए अच्छे से रेडी होके फिर जाते हैं मादान में 13 से कम निच लगा वे तो ना भाई फूरे 13 चल कम इतना है लास्ट बारे मार दिये बरावर तो मारने कम निवारने 22 में पूल करते टैम ध्यान रखिए इंजरी के बहुत चांस रहते हैं शोल्डर में बहुत बढ़िया चल एक दो तीन चार पांच शै साथ हाट नो दस चल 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 तीन हो तो चल एक दो तीन चल बाई कर दिया लूंडे ने अहां तो बाई क्या फिल हो रहा है वाई तेने तिरे चैलेंज ना जान ले लें लगे लगी पक्का बखाऊंगे नेक्स्ट एक्सर साइज है बाई पैक डेक फलाई यह मतलब बहुत ही फैक्टिव है इसको कभी भी आप स्थिप मत करो और यह चैस्ट के लिए आईसोलेशन मुवमेंट है बाई पैक डेक फलाई है कैम बेस बेस्ट मसीन है जो कि आईसोलेशन के लिए बैस्ट है आजा बाई गोरो लगा वता कितना वेट लगाना है वेट कर लेवाई 60 kg के साथ करते हैं सुरूब 60 kg करते हैं और रैप निकाल लेए कम से कम तंद्रा रख जिए वह इसक्स्टी के जी है कि अधिन चाहर पांच लगा रहे हैं लास्ट एक्सरसाइज डंबल पुल ओबर यह वी चैस के लिए बोध फाइदेबन है आज आपको टोटल शेक्सरसाइज बता दिये बाई सबके चैप चैप सेट लगा लो ठीक है और दस रैप आठ आठ से दस रैप से कम से कम रखो चल भाई वरो लगा श्याप आठ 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 तो भाई अपना चैस्ट रखाउट कम्प्लीट हो गया है डाइट भी आपके साथ सेहर करूंगा यह आपके लिए बाई एक गोल्डन चांस है अगर आप खुद को ट्रास्पोर्म करना चाहते हैं नेचरली ठीक है इसलिए इस लिए इसको फोलो करें और आज से ही स्टार्ट कर दें बताओ भाई गूरो कैसा रावर्काउट भाई पढ़िया एक नमर का पॉम्प आ गया बैस्ट एक्सरसाइज कोन सी लगी आज कि सबसे ज्यादा मजा आया बाई सबसे ज्यादा तो प्र अपना वेट जार है भाई 97.4 तो आपको पता है गेनिंग करेंगे पहले 5-6 kg की तो भाई अपना प्रकाउट हो गया है और मैं फ्लैट आ गया हूं अभी में ले रहा हूं भाई प्रोटिन जितना जल्दी से जल्दी हो पाए आपको अपनी डाइट लेनी है और भाई इसके बाद मैं खाऊंगा 8-10 तो आप भी एग बोईल कर सकते हूं और भाई एग मैं उनली वाइट नहीं खाता मैं फुल एग खाता हूं भी दियोक तो आप भी फुल एग ले सकते हैं और बाकी जो चीज़ें कट करने की होंगी वो मैं बता जूँँगा एग सा फुल एग सकते हूं और भाई